हे फ्रेंड, आज मैं ब्रेकफास्ट की recipe शेयर करने वाली हूँ। तो मैं हूँ श्वेता, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल sweta kitchen में। मेरी ये recipe अगर आपको पसंद आए फ्रेंड तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर भी ज़रूर करिएगा। तो चीला की वैसे तो बहुत सारी रेसिपीज़ है, अलग-अलग तरह की वैरायटीज़ है चीला की, उन्हीं में से मैं आज एक recipe आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं चीला। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे आधा कटोरी besan लिया है और सेम कटोरी से मैंने यहाँ रवा लिया है, इसको सूजी भी कहते हैं। तो आधा कटोरी मैंने सूजी भी यूज़ किया है। दो बड़े चम्मच चावल का आटा मैंने डाला है। स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कर दें, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मिक्स मसाला मैं ऐड कर रही हूँ, जो कि मैं घर में ही पीस कर रखती हूँ सारे मसाले मिक्स करके। अजवाइन आधा छोटा चम्मच और सारी चीज़ों को डालने के बाद एक बड़ा चम्मच मैं इसमें नींबू का रस ऐड कर रही हूँ, इससे फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आता है। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखिएगा फ्रेंड। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और 10 से 15 मिनट इसको फूलने के लिए रख देंगे ताकि सूजी जो है हमारा अच्छे से फूल जाए। तो ये देख सकते हैं 10 मिनट के बाद सूजी अच्छी तरह से फूल चुका है फ्रेंड। और इसको मैं थोड़ा मिक्स कर दे रही हूँ। मैंने इसमें सोडा वगैरह या इनो कुछ भी ऐड नहीं किया है। और अब मैं यहाँ पे लोहे के तवा पे बना रही हूँ चीला। आप चाहे तो नॉन स्टिकी पेन पे भी बना सकते हैं। इस पे मैं थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल आधा छोटा चम्मच लगभग ऐड कर दे रही हूँ। चारों तरफ इस तरह से लगा दें ताकि चीला जो है चिपकेगा नहीं। तो ये लीजिए तावा भी अच्छे से गर्म हो चुका है, आप देख सकते हैं धुआं आ रहा है तावा से।
और ये देखिए ये दो कलछी मैं तवे पे बैटर को डाल के इस तरह से इसको फैला दूंगी तवे के ऊपर। ये बैटर जो है थोड़ा सा गाढ़ा रह गया है फ्रेंड, तो आप इसमें दो से तीन चम्मच और पानी ऐड कर दें ताकि बैटर हल्का सा पतला हो जाएगा। तो तवे पे इस तरह से फैलाने में आसानी होगा। तो ये देख सकते हैं मैंने इसको तो फैला दिया है और मैं दो से तीन चम्मच जो और बैटर रखा हुआ है उसमें मैं पानी ऐड करके मिक्स कर दूँगी। और ये लीजिए मैं इसमें थोड़ा सा प्याज कटा हुआ और हरा मिर्च कद्दूकस करके मैंने गाजर को रखा हुआ है, उसको भी मैं इसके ऊपर ऐड करूँगी। और थोड़ा सा तीखा के लिए सूखा मिर्च का पाउडर भी ऐड करूँगी ताकि थोड़ा सा तीखा हो जाए और tasty लगे खाने में। तो बच्चों के लिए अगर बना रहे हैं आप तो मिर्च पाउडर और हरा मिर्च का यूज़ ना करें, तो नहीं तो बच्चों को तीखा लगता है। और ये इस तरह से आप दबा दें ताकि चीला में अच्छी तरह से ये सेट हो जाए। और आप इसको सुबह का नाश्ता में या फिर बच्चों को tiffin में भी बना कर दे सकते हैं। बहुत ही झटपट बनकर रेडी हो जाती है और बहुत healthy भी है और tasty लगता है खाने में। रोज़ रोज़ रो, रोटी सब्जी वगैरह खाने का मन नहीं करता है, तो उस टाइम पे आप ये मिक्स सारी चीज़ों का चीला बनाकर खाइए, बहुत टेस्टी लगता है और healthy तो है ही। तो ये देखिए मैंने चीला को पलट लिया है और आप देख सकते हैं चीला अच्छी तरह से हो चुका है दोनों साइड से फ्रेंड। अब इसको निकाल लेते हैं और इसको निकालने के बाद सेकंड वाला जब मैं चीला बनाऊंगी उसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है, थोड़ा सा घोल को पतला कर दी हूँ। और तवे को इस तरह साफ़ करने के बाद आधा छोटा चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल डाल के इस तरह से ये देख सकते हैं बैटर को डाल के अच्छे से फैला दे रही हूँ तवे के ऊपर। और ये वाला आप देख सकते हैं फ्रेंड कितनी आसानी से फैल जा रहा है तवे के ऊपर। और सेम इसी प्रोसेस से जैसे मैंने पहला वाला बनाया है चीला, सेम उसी तरह से मैं इसको भी बनाऊंगी। तो इसमें मैं थोड़ा सा सॉस यूज़ कर रही हूँ, टोमेटो केचप, और इस तरह से चारों साइड मैंने लगा दिया है टोमेटो केचप को। और थोड़ा सा ये मैं बादाम को भून के उसको कूट ली थी, कूटा हुआ बादाम ऐड कर दे रही हूँ, इससे और टेस्ट अच्छा आएगा। और थोड़ा सा हरा मिर्च और जो प्याज और गाजर वगैरह है उसको भी इस पर ऐड कर दे रही हूँ, इससे और भी अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहें तो सॉस के जगह पे ग्रीन चटनी का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है और बहुत टेस्टी लगता है खाने में। और थोड़ा सा मैंने इसमें भी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। और ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये भी हो चुका है रेडी, इसको भी मैं पलट ले रही हूँ। और ये चीला भी हो चुका है फ्रेंड। इसी तरह से मैं और एक दो चीला बना लूँगी और थोड़ा सा बचा हुआ है तो आप इसी तरह से सारे चीले को रेडी कर लें, जो कि बहुत ही tasty लगता है खाने में और बहुत healthy भी है। तो मेरी ये recipe अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर भी करिएगा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और इस तरह की कुकिंग से रिलेटेड और आगे भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आपको मेरी आगे वाली आने वाली जितनी भी वीडियोज़ है मिलती रहे। और बेल आइकन की घंटी ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन वीडियो की सबसे पहले मिले। और तब तक इस recipe को ट्राई करिए, बहुत ही healthy और tasty सा चीला। और वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नई recipe को लेके, तब तक के लिए take care and bye bye.